Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे प्लांट्स के नेम बताऊंगी जो कि सर्दी हो गर्मी हो हमेशा ही आपके गार्डन में रहते हैं। कौन सा प्लांट धूप का है, छाया का है, कौन सी खाद डालनी है, किस तरीके से कटिंग लगानी है, सब कुछ वीडियो में बताऊंगी, इसलिए पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। फर्स्ट प्लांट हमारा वाइट वेलवेट या फिर वाइट गोस्ट मॉस भी बोलते हैं। इसको बहुत सारे नामों से जाना जाता है। इसको आप हैंगिंग पॉट में लगाइए, ये परमानेंट प्लांट है। पानी में भी ग्रो कर सकते हो, मिट्टी में भी ग्रो कर सकते हो, क्योंकि इसकी छोटी से छोटी कटिंग ईजी तैयार हो जाती है। इसके जो पत्तियाँ होती हैं वो बिल्कुल आर्टिफिशियल पत्तियाँ जैसी रहती हैं, काफ़ी मोटी होती हैं, थिक रहती हैं। ये प्लांट जल्दी से ख़राब नहीं होता। पंद्रह से बीस दिन में एक बार आपको इसमें बस वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद को पानी में भिगाकर डाल देना है। छाया में भी ग्रो होता है और धूप में भी, आधा एक घंटे की धूप मिले बस। नेक्स्ट हमारा एंथूरियम। एंथूरियम भी सर्दी हो गर्मी हो हमेशा आपके गार्डन में रहता है। सर्दियों में इसको आधा एक घंटे की धूप मिले ऐसी जगह रख सकते हो। गर्मी में इसको सिर्फ सनलाइट किसी जगह से छन कर आ रही है ऐसी जगह रखना है। डायरेक्ट सनलाइट इस पर नहीं पड़नी चाहिए। इसी के पास से बेबी प्लांट भी निकलते हैं तो आप इन्हें निकाल कर अलग कर सकते हो। इस प्लांट को अगर आप धूप में रखोगे तो इसकी पत्तियां ख़राब हो जाएंगी, फेड हो जाएंगी, इसके फूल जल्दी से ओपन नहीं होंगे। इसके जो फूल खिलते हैं कम से कम एक महीने तक आपको ऐसे के ऐसे ही फ्रेश दिखाई देते हैं। ये प्लांट डेकोरेट के पर्पज़ से बेस्ट रहता है। ये आपको नर्सरी में 350 का मिल जाता है। इसकी पत्तियों का साइज भी काफ़ी बड़ा रहता है। सो नेक्स्ट प्लांट है हमारा पोइंसीटिया प्लांट। पोइंसीटिया भी एक परमानेंट प्लांट है और डेकोरेट के लिए इस प्लांट को बेस्ट माना जाता है। इसकी पत्तियां नीचे की साइड से ग्रीन रहती हैं और ऊपर की साइड से रेड कलर में रहती हैं। इस पर फूल भी खिलते हैं छोटे-छोटे। इसी के पास से जो इसके न्यू स्टेम्स निकलते हैं तो आप इसे कटिंग से भी तैयार कर सकते हो अभी अगर आपके पास है। ये एक परमानेंट प्लांट है। तो सर्दी में आप इसको धूप में रख सकते हो, गर्मियों में आपको सिर्फ आधा एक घंटे की धूप मिले इसे ऐसी जगह पर रखना होता है। ये प्लांट भी आपको 300-400 के समथिंग नर्सरी में मिलता है। इसमें आपको सीविड फर्टिलाइज़र डालना है हफ्ते में एक बार। नेक्स्ट हमारा है पिटोनिया। मेरे यहाँ पर देखिए पिटोनिया भी, भी कितने अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। ग्रोथ इसकी काफ़ी अच्छी है, क्योंकि पिटोनिया का क्या होता है कि इसके सीड्स कहीं पर भी गिरते रहते हैं तो वहीं पर इसके न्यू प्लांट निकलते रहते हैं। तो जो प्लांट इसके लेट निकलते हैं उन पर अभी भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रखी है। और नर्सरी में आपको ओनली ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ के मिलते हैं। पूरा दिन की धूप में इनको रखा जाता है और इनकी बहुत सारे कलर कॉम्बिनेशन में आपको मिल जाते हैं। नेक्स्ट हमारा डायंथस। डायंथस भी एक परमानेंट प्लांट रहता है, सर्दी हो गर्मी हो हमेशा ही आपके गार्डन में रहेगा। इसके सूखे हुए फूलों के नीचे इसका बीज बनता है, तो आप इसे बीज से भी तैयार कर सकते हो और कटिंग से भी इजी तैयार कर सकते हो। हैंगिंग पॉट में ग्रो करिए, सर्दी में पूरा दिन की धूप में रखिए, लेकिन आपको इसे अभी जैसे कि गर्मी है तो सिर्फ आधा एक घंटे की धूप मिले ऐसी जगह पर रखना है। डायंथस बहुत ज़्यादा हार्डी रहते हैं और इनमें केयर भी कम ही चाहिए होती है। आप इन नेक्स्ट है हमारा क्लांचू। तो क्लांचू भी एक परमानेंट प्लांट रहता है, सर्दी हो गर्मी हो हमेशा आपके गार्डन में रहता है। क्लांचू का क्या होता है कि एक सकुलेंट रहता है, तो आपको इसमें पानी कम डालना होता है। अभी जैसे बरसात है तो बारिश का पानी अगर डायरेक्ट इसके ऊपर पड़ेगा तो ये ख़राब हो जाएगा, इसलिए बारिश के पानी से बचा कर रखिए। इस प्लांट में फंगस बहुत ज़्यादा लगती है, लेकिन इसकी एक एक पत्ती में से आप इसके न्यू प्लांट तैयार कर सकते हो। इतना हार्डी प्लांट रहता है, ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सर्दियों में पूरा दिन की धूप में रखिए और गर्मी में आप इसको छाया में रख सकते हो। नेक्स्ट है हमारा मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड भी एक परमानेंट प्लांट रहते हैं और इनकी बहुत सारी वैरायटी आपको मिलती है, काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट। इनके प्लांट फिफ्टीन रुपीज़ से स्टार्ट होकर आपको फिफ्टी रुपीज़ तक मिलते हैं, क्योंकि इनकी वैरायटी अलग-अलग होती हैं। लेकिन आप इनको सूखे हुए फूलों से और कटिंग से बिल्कुल इजी अपने घर पर तैयार कर सकते हो। मैरीगोल्ड के फूल जो होते हैं काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट रहते हैं। नर्सरी में आपको फिफ्टीन से ट्वेंटी रुपीज़ का प्लांट मिलता है, लेकिन आप इसको अपने घर पर इजी तैयार कर सकते हो। इसमें फंगस लगती है, उसके लिए फंजीसाइड पाउडर का स्प्रे आप टाइम टाइम पर करते रहिए। नेक्स्ट हमारा प्लूमेरिया या फिर चंपा भी इसको बोला जाता है, नाग चंपा रहता है प्लूमेरिया। इनकी बहुत सारी वैरायटी होती है और फूलों के कलर भी इनके बहुत सारे आपको मिलते हैं। ये प्लांट भी एक परमानेंट प्लांट रहता है, सर्दी गर्मी हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। सर्दियों में बस जो इसकी पुरानी पत्तियां रहती हैं वो पीली होकर गिर जाती हैं, लेकिन ये वापस से मार्च अप्रैल में अपनी ग्रोथ पर आ जाता है। इसमें भी आपको ज़्यादा खाद पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और कटिंग से इजी तैयार होता है। इसका प्लांट नर्सरी में आपको हंड्रेड रुपीज़ का मिल जाएगा। इसको आप बस थोड़े बड़े पॉट में लगाइए और पूरा दिन की धूप में रखिए। नेक्स्ट हमारा यूफोरबिया मिली। यूफोरबिया मिली प्लांट भी एक परमानेंट प्लांट रहता है, सर्दी हो गर्मी हो हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। इसके फूलों के कलर आपको बहुत सारे मिलते हैं एंड इसकी वैरायटी भी काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट मिलती हैं। हाइब्रिड वैरायटी होती हैं, देसी वैरायटी होती हैं। इसके अंदर से अगर आप पत्तियों को टच करते हो या फिर कटिंग काटते हो तो पीले मतलब वाइट से कलर का दूध सा निकलता है, तो आप उससे बच के रहिए क्योंकि ईचिंग वगैरह इससे होती रहती है। तो इस प्लांट को आप पूरा दिन की धूप में रख सकते हो, अपने छत पर रखिए, दस से बारह इंच के पोट में लगाइए, जल्दी से ख़राब नहीं होगा। जब कटिंग लगाएं तो एक दिन उसको सुखा के तब कटिंग इसकी ग्रो करिए क्योंकि उसमें से वाइट दूध सा निकलता रहता है। नेक्स्ट है हमारा विंका या फिर सदाबहार इसको बोला जाता है। ये भी परमानेंट प्लांट रहते हैं। इनकी दो तीन तरह की वैरायटी आपको दिखने को मिलती है, जैसे कि देसी वैरायटी होती है और हाइब्रिड वैरायटी रहती हैं। इन प्लांट को आप सूख इनके बीजों से भी और कटिंग से भी इजी अपने घर पर तैयार कर सकते हो और ओनली आपको फिफ्टीन फिफ्टीन रुपीज़ के बहुत सारे प्लांट इनके देखने को मिलते हैं। तो इसमें भी आप फंजीसाइड पाउडर का टाइम टाइम पर स्प्रे करते रहिए क्योंकि ये पानी से ख़राब होते हैं। नेक्स्ट है हमारा कोलियस। कोलियस जो होते हैं अपने रंग बिरंगी पत्तियों की वजह से ही ज़्यादातर पसंद किए जाते हैं। कोलियस की बहुत सारी वैरायटी होती हैं और ये कटिंग से इजी तैयार हो जाते हैं। इनका जो पुराना प्लांट होता है वो जल्दी से ख़राब हो जाता है क्योंकि नीचे की साइड से काफ़ी टाइट हो जाता है, ऊपर के टॉप पर उसकी सिर्फ सॉफ्ट कट रह जाती है ब्रांच। तो ऊपर से आपको लेनी है और लगा देनी है मिट्टी में या फिर वर्मी कंपोस्ट में, उसी से आपका प्लांट न्यू तैयार हो जाएगा। इसमें भी आपको पानी कम डालना होता है, ज़्यादा पानी की वजह से ये प्लांट गल जाता है। तो कोलियस जो होते हैं ओनली आपको ट्वेंटी से फोर्टी रुपीज़ के नर्सरी में मिल जाते हैं और काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट मिलते हैं। इनको एक दो घंटे की धूप अच्छी मिल जाए आपको ऐसी जगह पर रखना होता है। नेक्स्ट हमारा टिकोमा प्लांट। तो टिकोमा की भी बहुत सारी वैरायटी होती हैं। 150 का ये प्लांट आपको नर्सरी में मिलेगा, लेकिन आप इसको एयर लेयरिंग से भी, कटिंग से भी अपने घर पर इजी तैयार कर सकते हो। मैंने इसी प्लांट के पास में ये एक कटिंग इसकी लगाई थी और आप देख सकते हो कितने अच्छे से ग्रो हो गई है। क्योंकि अभी बरसात है तो बरसात में ना कटिंग आप जितना मर्जी लगाओ, सभी कटिंग बहुत जल्दी से सक्सेसफुल होती हैं। बस करना क्या है कि आपको एक पेंसिल शेप की कटिंग लेनी है और उसको मिट्टी और वर्मी कंपोस्ट में लगा देना है और उसमें मॉइस्चर बना के रखना है और ज़्यादा सूखने नहीं देना। बारिश का पानी डाल दोगे तो बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि बारिश के पानी से हमारे प्लांट को बहुत अच्छी नाइट्रोजन की मात्रा मिलती है। नेक्स्ट हमारा हिबिस्कस प्लांट। हिबिस्कस की भी बहुत सारी वैरायटी होती हैं। 150 से स्टार्ट होकर आपको 300 400 तक नर्सरी में मिलते हैं और इनको आप कटिंग से इजी तैयार कर सकते हो। ये भी परमानेंट रहते हैं, सर्दी हो गर्मी हो हमेशा आपके गार्डन में रहेंगे। नेक्स्ट हमारा क्रिसैंथेमम।
तो देखिए मैंने क्रिसेंथेमम की कुछ कटिंग्स लगाकर रख दी हैं क्योंकि अभी इनका कटिंग लगाने का बेस्ट सीजन है और ये भी हमारा एक परमानेंट प्लांट ही होता है। सर्दियों में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है और इसकी वैरायटी भी आपको बहुत सारी देखने को मिलती हैं। सिक्सटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर आपको थ्री हंड्रेड, फोर हंड्रेड तक क्रिसेंथेमम मिलते हैं। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो और पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।